Hello, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। आज हम ये बनाएंगे traveling bag. बहुत ही इजी है इसको बनाना और झटपट से बन जाता है और ज़्यादा फैब्रिक भी नहीं लगता। आपका कोई पुराना कुर्ता पड़ा हो, शर्ट पड़ी हो, उसमें से ये फैब्रिक आप निकाल सकते हैं और इसको बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत काम आता है और इसमें बहुत सा मटेरियल आपका चला जाता है। इसमें बहुत सामान आता है। कहीं जाना हो तो आप बहुत सारे कपड़े भी डाल सकते हैं, अपनी पानी के बॉटल, पर्स, सब कुछ डल जाता है। काफ़ी स्पेशियस बैग है ये और बनाना ही बहुत आसान है। ठीक है, तो मैंने अभी विंटर का चल रहा है तो विंटर के इसमें कपड़े डाले हैं, बहुत सारे डल गए हैं। मैं खुद भी बना के हैरान हूँ भी इसमें कितने सारे कपड़े आ गए हैं। ठीक है, तो अब हम इसको बनाएंगे और बहुत इजी भी मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे बनाना है। ठीक है, बस आप मेरे को step by step फॉलो करते रहना, आपका ये अच्छा सा बैग, traveling bag ready हो जाएगा। ठीक है, अगर आप नया कपड़ा लेके बनाना चाहते हैं तो आप नया से भी बना सकते हैं। अच्छा सा फैब्रिक ले लो। कई बार कपड़ों का बैग उठाने में बाहर में थोड़ा सा हम झिझक महसूस करते हैं, तो ऐसा ही अच्छा सा कोई फैब्रिक लेके हम उसका बनाएंगे तो उसको आपको कैरी करने में भी ज़्यादा वो नहीं आएगी। मतलब कईयों को होता है कि हाँ नहीं, हम घर का बना बैग नहीं लेके जाएंगे, लेकिन ये बन, बना ही इतना सुंदर है कि आप खुद ले जाना चाहेंगे इसको। ठीक है, और बहुत ही स्पेसियस बैग है, इसमें काफ़ी आपका सामान आ जाता है। ठीक है, इसमें हम लॉन्ग बेल्ट भी हमने लगाई है और दूसरे हैंडल भी लगाए हैं छोटे वाले। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट. मटेरियल आप नोट कर लीजिए। इसमें फैब्रिक आप अपनी मर्ज़ी से नया पुराना कुछ भी लगा सकते हैं। ठीक है, इसका मेज़रमेंट मैं बताती हूँ। मैंने क्विल्ट करके रखा हुआ है इसको। मैंने इसमें मेन फैब्रिक और लाइनिंग के बीच में प्लास्टिक शीट डाली है। आपके पास प्लास्टिक शीट ना हो, राइस बैग हो, आटा बैग हो, वो भी आप डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो दो तीन पुराने कपड़े भी बीच में लगा के आप क्विल्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसकी मैं आपको लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। मैंने क्विल्ट पहले करके रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, फिर भी ना करते हुए भी काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता है। ठीक है, आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसकी लंबाई है थर्टी टू इंचज़। ठीक है, बत्तीस इंच इसकी लंबाई है। आप इसको थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बत्तीस इंच में परफेक्ट बनता है। ठीक है, आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं, बाकी इतना ज़रूरत नहीं है कम करने की। बत्तीस इंच इसकी लंबाई है और उन्नीस इंच इसकी चौड़ाई है। ठीक है, ये आपने क्विल्टेड पीस रेडी करके रख लेना है। मैंने ये क्विल्ट करके पहले ही रखा हुआ है। ठीक है, इसमें आपका परफेक्ट बैग बन जाता है, ना बहुत बड़ा होता है ना बहुत छोटा होता है। दो दिन के लिए कहीं जाना है तो आपका सामान काफ़ी आसानी से इसमें आ जाएगा। ठीक है, एक ये पार्ट करना है और जो साइडों वाले पार्ट है वो भी हमने दो रेडी करने हैं। इनकी लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। इसकी चौड़ाई है सिक्स इंचज़ और लंबाई है इसकी दस, छः बाई दस के हमें दो पीस रेडी करने हैं साइडों पे लगाने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी मैंने रेडी करके रखे हैं।
एक हमारी बेल्ट है जो हमने छोटे हैंडल बनाने उसको एक ही बार में हमने कर रखा है, स्टिच कर लिया है। तो ये है जो पार्ट जो हमें इसके दो भाग करने हैं इसके। ये हमारी है फोर्टी थ्री इंच, इसको हम काट देंगे, ठीक है। ये हम इसको काट के दो बना लेंगे जो हमने आगे लगाने हैं हैंडल, छोटे हैंडल। और एक थोड़ा सा चौड़ा बनाया है, ये बड़ा हैंडल है जो है स्लिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। ये उससे बड़ा है थोड़ा सा। इसकी भी मैं आपको लेंथ बता देती हूँ। इसकी लंबाई हमने रखा है, रखी है बयालीस इंच। इन हैंडल्स की लंबाई चौड़ाई आप थोड़ा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। बाकी इस बैग के हिसाब से तो हमें, मुझे ठीक, इतनी ही ठीक लगी है। एक ये मेरी पुरानी है कि ज़िप है, मैंने किसी में से निकाली थी बैग में से। ऐसे बैग में से ज़िप निकलती तो फेंका मत करो, कहीं यूज़ आ जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। इसकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ, वैसे मैंने ज़्यादा ली है काफ़ी, पच्चीस छब्बीस ली है। यूज़ कम होती है, मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ही लेती हूँ हमेशा, ताकि ये एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा पॉकेट वगैरह लगाने के काम आएगा अंदर, ठीक है। चलिए हम एक ज़िप वाली पॉकेट लगाएंगे पहले इसके अंदर, ठीक है। ये मैंने इसका फैब्रिक ले रखा है, लेंथ मैंने इसकी ले रखी है पंद्रह इंच और डबल करके मैंने इसकी चौड़ाई ली है ग्यारह इंच, ठीक है। इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, हमने यहाँ पे ज़िप लगानी है तो उसका पहले हम तैयार करेंगे। इसका सेंटर निकाल लिया हमने, ज़िप लगानी भी साथ साथ आपको आ जाएगी आज। दूसरी ज़िप लगानी तो मैंने बता रखी है, ये आप देख लेना। डेढ़ इंच डाउन करके हमने निशान लगाया। हमें जितनी लंबी ज़िप लगानी है उसी हिसाब से हमें इसको लेना है। मैंने ये आठ इंचज़ लिया है, आठ इंच लंबी हम मैं ज़िप लगाऊंगी इसमें, ठीक है। आठ इंच लंग हमने मार्किंग कर लेनी है। हमने हाफ इंच का एक बॉक्स रेडी कर लेना, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ उसको फॉलो करेंगे आप, ठीक है। और वीडियो अच्छा लग रहा हो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। और कुछ स्पेशल सीखना है तो वो भी आप बता दीजिएगा, मैं सिखा दूँगी वो भी, ठीक है। इसको हम अब हम अपने जो हमारा मेन बड़ा क्विल्टेड पीस है जहाँ हमने लगाना है वहाँ पे हम इसको सेट करेंगे। ये देखिए राइट साइड जो राइट साइड है उसके ऊपर हमने इसको लगा लिया है सेंटर निकाल के, उसकी चौड़ाई का सेंटर था वहाँ निकाल के हमने इसको लगा लिया और इसको स्टिच कर लेंगे चारों तरफ से, ठीक है। पिन करके अच्छे से स्टिच कर लेंगे। ये मैं रेडी करती हूँ स्टिच करके। ये हमारा इसको stitching हो गई है। stitching का वीडियो मैं नहीं दिखा रही आपको। तो ये स्टिच होगी, हम इसको बीच में से काट लेंगे, ठीक है। हमें एक लंबा होल रेडी करना है जिसके हम अंदर हम अपनी ज़िप इंसर्ट करेंगे। ये हम cutting कर लेते हैं, ठीक है। अच्छे से हम इसको कट कर लेंगे, दोनों साइडों से कोने निकाल लेंगे। हम इसको पलट देंगे अंदर की तरफ से, फैब्रिक सारा अंदर चला जाएगा। जो पॉकेट हमारी रेडी होएगी ना, अंदर करके हम इसके ऊपर अच्छे से टॉप स्टिच भी लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए हम इसके ऊपर अच्छे से टॉप स्टिच लगाना है। ये मेरा टॉप स्टिच लग गया है।
ठीक है। अब अच्छे से हमें इसको धागे वागे भी काट लिया करो, साथ साथ फिनिशिंग करते जाना चाहिए, ठीक है। अब हम इस जितना हमारा है आठ इंच का था तो हम दस इंच की ज़िप ले लेंगे, ठीक है। ये मैं ज़िप ले रही हूँ, आधा आधा इंच दोनों तरफ से बाहर को निकलेगा तो एक्स्ट्रा ले लेते हैं, ठीक है। ऐसे हम अंदर सेट कर लेंगे, इसके अंदर सेट करके हम स्टिच कर लेंगे। पहले हम इसमें runner अटैच कर लूँ मैं, runner डाल लेते हैं पहले। वीडियो अच्छा लगे लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। और कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है आपको, ठीक है। ये हम अंदर की तरफ रख के इसको चारों तरफ से स्टिच कर देंगे। इसको बहुत ही केयरफुली करना है, नीट क्लीन करना है काम, ताकि पॉकेट देखने में भी अच्छी लगे। पिन कर लो दोनों तरफ से। आप पिन का ज़रूर एक रखो ताकि पिन्स इसमें बहुत काम आती हैं, ठीक है। सिक्योर रहती है चीज़, इधर उधर कपड़ा नहीं भागता और आराम से stitching भी हो जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको कुछ भी इसमें पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं। ये मैंने स्टिच कर लिया है इसको चारों तरफ से, ठीक है। देखिए मैं उल्टी तरफ से आपको दिखाती हूँ, रॉन्ग साइड से देखिए हमारी। अब जो हमने ये लेंथ वाइज लिया था इसको, हम इसको ऊपर की तरफ करके हम इसको स्टिच लगाएंगे। ऐसे करके हमें चारों तरफ से स्टिच लगानी है, ऐसे करके कपड़े कपड़े पे लगानी है, क्विल्टेड पीस पे नहीं लगानी है, ऐसे बाहर बाहर से लगानी है, ठीक है। ऐसे ऐसे और ऐसे। ये सिर्फ जो पॉकेट वाला फैब्रिक है उसी को पकड़ के लगानी है, ठीक है। ये मेरे बिल्कुल रेडी हो गया। इसमें हम अपने मोबाइल वगैरह डाल सकते हैं, जब हम कहीं जाना हो तो इसमें मोबाइल आराम से आ जाता है। ये देखिए मोबाइल आराम से आ जाएगा। पैसे वगैरह भी रखने हो तो रख सकते हैं बाहर की तरफ। एक हमारा Zipper हो गया, ठीक है। अब हमने जो इस पर दूसरी तरफ भी, अंदर की तरफ भी पॉकेट लगानी तो हम इससे लगा लेंगे बना के, जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसमें ज़िप नहीं लगाएंगे, मैं लगा लूँगी। ये मैं आपको नहीं बता रही, आप अपने आप लगा सकते हैं इसको। ज़िप अंदर लगाना चाहो अंदर पॉकेट लगाओ, नहीं लगाना चाहो स्किप भी कर सकते हो। अब हमारा जो साइडों पे है, हमारी जो चौड़ाई की तरफ है, वहाँ हम Zipper अटैच करेंगे, ठीक है। इधर भी लगाएंगे, दोनों तरफ हम लगा लेंगे। ये हमारा ज़िप लग गया है दोनों तरफ से। ये अंदर भी मैंने पॉकेट लगा ली थी, ठीक है। यहाँ कार्ड डालने के लिए है और ये हमारा कुछ भी सामान डालने के लिए। लगाना चाहो लगा सकते हो, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो, ठीक है। अब हमारा जो दो पार्ट जिसके करने थे वो उसको हम पहले हम दो पार्ट करेंगे, ठीक है। ये हमारा जो है स्लिंग वाला है, चौड़े वाली जो बेल्ट थी जो स्लिंग बनती है, ठीक है। ये हमारी स्लिंग रेडी होएगी चौड़ी वाली, और दूसरी जो पतली वाली है, हाँ ये स्लिंग है, ये पतली वाली है, कम चौड़ी रखी थी, उसको हम आ, दो हैंडल बनाएंगे इसके, ठीक है फ्रेंड्स।
सेंटर से मार्किंग तीन इंच राइट और तीन इंच लेफ़्ट कर हमने एक निशान और लगाना है, ठीक है। और पिन हम अच्छे से पहले कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ इसको स्टिच कैसे करना है, ठीक है। यहाँ तक स्टिच करना है, जहाँ तक हम तीन इंच का निशान लगाया वहाँ तक हमने स्टिच करना है बाहर की तरफ से लेके ऐसे, और दूसरी तरफ से भी ऐसे हमने स्टिच कर लेना है। मैं आपको स्टिच करके भी बता देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। ऐसे हैंडल लगाएंगे ये हम अलग तरीके से, ये देखिए ऐसे करके बनेगा हैंडल, ठीक है। मैं इसको रेडी कर लूँ हैंडल को, फिर आपको बताऊँगी। दोनों तरफ हमें ऐसे ही हैंडल लगाने हैं, दूसरी तरफ भी हम ऐसे मार्किंग करके लगा लेंगे। मैं इसको रेडी कर लेती हूँ, नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ कैसे इसको बनाना है, ठीक है। ये देखिए मेरे हैंडल दोनों तरफ से रेडी हो गए हैं। ये लुक वाइज भी बहुत अच्छे लगते हैं। runner डालना है उससे पहले हमने जो और फैब्रिक हमने जो रेडी कर रखे हैं क्विल्टेड पीस, वो लगाएंगे हम साइडों पे। पहले हम इसकी सेंटर की मार्किंग कर लेंगे लेंथ वाइज, ठीक है। दोनों तरफ से मार्किंग करके, ठीक है फ्रेंड्स, मार्किंग कर लेंगे दूसरी तरफ से भी हम, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमारा जो ये पीस थे, हमने दो क्विल्ट पीस करे थे, उसको हम लेंगे, उसका भी हम नीचे से जो चौड़ाई वाली साइड है वहाँ से हम इसको सेंटर मार्किंग करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। इसको सेंटर मार्किंग करके जैसे वीडियो में मैं स्टेप बता रही हूँ वैसे ही आप इसको उसके साथ स्टिच करेंगे ऐसे करके। और इसमें बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। इसको एक पैर छोड़ के स्टिच करना है, शुरू करनी है stitching, ठीक है। ये देखिए इतना, ताकि हम जब कट मार के इसे फोल्ड करेंगे, साइडें भी तो हमने जोड़नी है ना, वो हम पहले पूरा नहीं स्टिच करेंगे, एक एक पैर छोड़ेंगे, वहाँ पे हम कट मारेंगे। मैं स्टिच करके आपको नेक्स्ट बताती हूँ, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे फिनिशिंग अच्छी आती है, इसको ज़रूर फॉलो करिएगा, ठीक है। ये मेरा स्टिच हो गया, ये देखो मैंने थोड़ा थोड़ा छोड़ा है, इसमें हम कट मारेंगे, इससे हमारा फोल्ड अच्छे से हो जाएगा, क्योंकि हमने इसको ऊपर की तरफ लेके जाना है, स्टिच करना है। ये देखिए अब जैसे मैं बता रही हूँ, तो इससे अच्छे से ये देखिए आराम से आपका हो गया है।
ठीक है, मैं इस पर क्लिप लगा लेती हूँ। ऐसे ही हमने एक तरफ से स्टिच करना है और ऐसे ही हमने दूसरी तरफ से भी स्टिच कर लेना है। पिन अप कर लो, क्लिप कर लो, बहुत ज़रूरी है ये चीज़, अदरवाइज़ साथ साथ करेंगे थोड़ी गड़बड़ हो जाती है। तो ऐसे हम इसको रेडी कर लेंगे। ठीक है, मैं इसको रेडी करके लाती हूँ। ठीक है, ऐसे ही दूसरी तरफ से भी करना है। मैं दोनों तरफ से रेडी कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने रेडी कर ली, कर लिया है। ये हमारा बॉक्स सा बन गया है एक बार, और ये एक्स्ट्रा जिप है जो बाद में कर लेंगे। ऐसे ऊपर से भी स्टिच करेंगे और हमारा बैग रेडी हो जाएगा। ठीक है, मैं ऐसे दूसरी तरफ से भी लगा लेती हूँ। ठीक है, मैं रेडी करके आपको बताती हूँ नेक्स्ट। ये मेरा ने रेडी कर लिया है, ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है दोनों तरफ से। अब हम इसमें रन अटैच कर देंगे। ठीक है, एक्स्ट्रा जिप हम काट देंगे। मैं हमेशा ही एक्स्ट्रा लेती हूँ, ये तो मेरी पुरानी जिप थी तो ज़्यादा ही एक्स्ट्रा है, इतनी एक्स्ट्रा नहीं लेते, एक एक इंच एक्स्ट्रा ले सकते हैं। ठीक है, अब ये मैं कट करके इसको runner डाल लूँगी इसके अंदर। ठीक है, इसमें हम दो runner डालते हैं, बड़े बैग में हमेशा दो runner डालते हैं। ठीक है, ये मैं दोनों runner डाल लेती हूँ। ये मेरे रेडी हो गए हैं दोनों runner, और हम यहाँ पे इसको स्टिच कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, ये वाला जो पार्ट है, ये हमारी लुपियाँ रेडी कर रही हूँ मैं। इसके अंदर मैं डी डाल रही हूँ जिससे हम अपना स्लिंग साथ लगाएंगे। अगर आपके पास डी ना हो तो आप डी छोड़ के ऐसे ही लगा सकते हैं, ऐसे लगा सकते हैं। मेरे पास डी है, मैं डी डाल के लगाऊंगी क्योंकि मैंने उसमें स्लिंग लगाना है। ठीक है, ये मेरे डी आ गए हैं, मेरे पास हैं, पुराने में से भी निकल आते हैं बैग में से। आपके पास ना हो तो आप सीधा ही स्लिप लगा सकते हैं। ठीक है, ये बाद में मैं इसको इसके साथ अटैच करूँगी। पहले हम इसको अच्छे से स्टिच कर लेते हैं अंदर की तरफ। ठीक है, ऐसे करके हम मैं एक बार सिलाई लगा लेती हूँ और इसे दूसरी तरफ से लगा के स्टिच कर लेती हूँ पूरे बैग को, ऐसे करके देखिए। ठीक है, आ, बन गया ना। अब ऐसे मैं इसको स्टिच कर के लाती हूँ आपके लिए, दोनों तरफ कर लेती हूँ। ठीक है, ये मैंने स्टिच कर लिया है दोनों तरफ से, और ऊपर से मैंने पाइपिंग भी लगा ली है। साइडों पे मैंने पाइपिंग इसलिए लगाई क्योंकि मैंने इंटरलॉक कर रखा, आप लोग पाइपिंग लगा लेंगे, अदरवाइज़ धागे वागे निकलते रहेंगे, आप पाइपिंग लगा लें। अगर किसी के पास इंटरलॉकिंग है तो इंटरलॉकिंग भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास इंटरलॉकिंग की मशीन है तो मैं वो यूज़ कर रही हूँ, और फिर मुझे लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा रेडी हो गया। यहाँ पे मैंने देखो मेरा डी है, ये हमारा रेडी हो गया हुआ है बैग। इसमें इसमें डी अटैच करूँगी ऐसे करके, डी में से अपने स्लिंग अटैच कर लूँगी। ठीक है, ये मैं आपको रेडी करके बताती हूँ। आप लगाना चाहे स्लिंग लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहे तो आप वो भी कर सकते हैं। ठीक है, बिना स्लिंग के भी छोड़ सकते हैं आप, ठीक है। ये हमारा ज़िप आ गई है, अंदर भी एक ज़िप है हमारी, ज़िप अंदर नहीं, अंदर तो पॉकेट ही है, सॉरी, ठीक है। ये हमारा रेडी हो गया बिल्कुल बैग। मैंने इसमें स्लिंग लगा ली है। मेरे पास ये था, इसका नाम क्या है मुझे पता नहीं है, पर मेरी बेटी की ड्रेस में से एक बेल्ट का पीस निकला हुआ था आगे लुप्पी, तो वो इससे कम ज़्यादा करने में हेल्प होती है, ठीक है। मैंने स्टिच कर लिया, आपके पास ना हो तो आप छोड़ सकते हैं, आपने आगे हैंडल लगा रखे हैं उसके साथ ही आप उसको कैरी कर सकते हैं। वैसे ये ऐसे ही कैरी करने वाला बैग है, आगे से छोटे वाले हैंडल से।